दोस्तों कैसे हो, क्या हाल चाल है? आज की वीडियो में बात करेंगे under 20,000 best powerful processor की। टोटल तीन प्रोसेसर बताऊंगा, लेकिन अभी आप बोलोगे कि सिर्फ तीन ही प्रोसेसर, भाई तू तो हमेशा पांच प्रोसेसर बता रहा है, कभी-कभी बोनस में एक दो एक्स्ट्रा भी बता देता है, तो आज क्या हो गया? तो देखो इसके पीछे रीजन ये है कि 20,000 के नीचे बहुत सूखा पड़ा हुआ है, मतलब पावरफुल प्रोसेसर या फिर गेमिंग फोन ना आजकल 20,000 के नीचे आ नहीं रहे, जो आ रहे वो गेमिंग के लिए अच्छे नहीं। तो जैसे तैसे मैनेज करके मैंने तीन प्रोसेसर की लिस्ट बनाई है। और हाँ, कुछ प्रोसेसर थे अच्छे, लेकिन उनको मैंने क्यों पिक नहीं किया वो लास्ट में बात करेंगे। तो फिर शुरू करते हैं नंबर तीन वाले प्रोसेसर के साथ, जो कि है डायमेंसिटी 7050। ये सिक्स एन एम का है, मई 2023 में लॉन्च हुआ है और इसमें हमें पांच लाख पचास हजार से ज्यादा एंटूटू स्कोर मिलता है। कोर्स की बात करें तो दो कोर मिलते हैं हमें ए सेवेंटी एट वाले, जो कि क्लॉक है टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज पे। बाकी छह कोर मिलते हैं हमें ए फिफ्टी फाइव वाले, जो कि क्लॉक है टू गीगाहर्ट्ज पे। बाकी जीपीयू की बात करें तो Mali G sixty eight M P four GPU, इसमें आपको L P D R five RAM, U F S three point one की स्टोरेज टाइप तक का सपोर्ट मिल जाता है। दो सौ मेगापिक्सल के सिंगल कैमरा को सपोर्ट करता है ये प्रोसेसर और फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और वीडियो प्ले भी कर सकते हो, मतलब अच्छी वाली वीडियो। और वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिल जाता है, ब्लूटूथ 5.2 को सपोर्ट करता है। तो अगर हम इसमें गेमिंग की बात करें तो स्मूथ ग्राफिक में आप 60 एफ पी एस में खेल सकते हो अगर आप बीजीएमआई खेलते हो तो। इसका मतलब ये नहीं कि ये प्रोसेसर गेमिंग के लिए बना है, आप दोस्तों के साथ टाइम पास के लिए अच्छी गेमिंग कर सकते हो। और इसके साथ जो फोन मिलता है वो है लावा अग्नि टू, जो कि सबको पता है, इसके अलावा कोई ऑप्शन है भी नहीं। नंबर दो पे स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू, ये फोर एन एम का है और सितंबर 2023 में लॉन्च हुआ है, मतलब ज्यादा पुराना नहीं है, नया ही कह सकते हैं इसको। और पांच लाख अस्सी हजार से ज्यादा एंटूटू स्कोर है इसका। इसमें हमें चार कोर मिलते हैं ए सेवेंटी एट वाले, जो कि क्लॉक है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज पे, और बाकी चार कोर है ए फिफ्टी फाइव वाले, जो कि क्लॉक है one point nine five gigahertz पे। अड्रीनो सेवन टेन जीपीयू है, L P D R five RAM, U F S three point one की स्टोरेज टाइप तक को सपोर्ट कर लेता है, दो सौ मेगापिक्सल के सिंगल कैमरा तक का सपोर्ट मिलता है, फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग को और वीडियो प्लेबैक को भी सपोर्ट कर लेता है, वाईफाई सिक्स का सपोर्ट है और ब्लूटूथ 5.2 तक का सपोर्ट मिलता है। अगर किसी की रिक्वायरमेंट ऐसी है कि भाई मुझे गेमिंग तो करनी है, अच्छी परफॉर्मेंस तो चाहिए, लेकिन वो प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का होना चाहिए, क्योंकि स्नैपड्रैगन के ऊपर ज्यादातर लोग ट्रस्ट करते हैं, ये मेंटालिटी हो गई है अब लोगों की। तो ये प्रोसेसर एक काफी अच्छा ऑप्शन है और ये प्रोसेसर हमें पोको एक्स सिक्स में मिल जाता है। वैसे वो बाईस हजार का मिलता है, लेकिन अभी उस पर ढाई हजार रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है, तो आपको बीस हजार के नीचे मिल जाएगा। इसके बाद भाई अपनी इस वीडियो का लास्ट प्रोसेसर और अपनी लिस्ट का नंबर वन प्रोसेसर, जो कि है डायमेंसिटी 8050। ये सिक्स एन एम का है, मई 2023 में लॉन्च हुआ है और ये सात लाख चालीस हजार से ज्यादा एंटूटू स्कोर करता है। इसमें आपको एक कोर मिलता है ए सेवेंटी एट वाला, जो कि क्लॉक है थ्री गीगाहर्ट्ज पे। अगेन आपको तीन कोर मिल जाते हैं ए सेवेंटी एट वाले, लेकिन उनकी क्लॉक स्पीड कम है, टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक है वो। और उसके बाद जो बचे चार कोर है वो ए फिफ्टी फाइव वाले, जो कि क्लॉक है टू गीगाहर्ट्ज।
पे। और जीपीयू की बात करें तो Mali G seventy seven M P nine GPU मिलता है। L P D R four X RAM को सपोर्ट करता है, ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग लगा, लेकिन यूएफएस 3.1 की स्टोरेज टाइप तक का सपोर्ट मिल जाता है। 200 मेगापिक्सल के सिंगल कैमरा को सपोर्ट करता है। 4K 60 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग को और वीडियो प्लेबैक को सपोर्ट कर लेता है। वाईफाई 6 का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिलता है। अगर हम इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो देखो बीच में न्यूज आई थी कि इन्फिनिक्स GT 10 Pro में ये प्रोसेसर मिलता है, तो उसमें 90 FPS का ऑप्शन मिल चुका है। तो ये परफॉर्मेंस काफी अच्छी निकाल कर देता है, आप इससे अच्छी गेमिंग कर सकते हो 20,000 के प्राइस में। हाँ, जो इन्फिनिक्स GT 10 Pro है उसकी प्राइस तो बढ़ चुकी है, 20,000 के ऊपर जा चुका है, अभी तो वो आउट ऑफ स्टॉक भी दिखा रहा है, लेकिन टेक्नो कैमॉन 20 Pro अभी भी 20,000 के नीचे अवेलेबल है, उसको आप परचेज कर सकते हो, इस प्रोसेसर के साथ वो मिल जाता है। आशा करते हैं कि इन्फिनिक्स GT 10 Pro भी वापस आ जाए और वो 20,000 के नीचे मिले, या फिर कोई और फोन आ जाए सेम प्रोसेसर के साथ, क्योंकि काफी अच्छी परफॉर्मेंस है इस प्रोसेसर की। अब इसके अलावा उन प्रोसेसर की बात करते हैं जिनको मैंने लिस्ट में ऐड नहीं किया, जैसे कि डायमेंसिटी 8100 जो कि मिल रहा है हमें Redmi K50i में, लेकिन Redmi K50i बहुत जगहों पे आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा है, जहां पे दिखा रहा है वहां पर 25,000 का दिखा रहा है। और अगर मान लो कि आपको बीच में जैसे वो 20,000 21,000 का मिल रहा था, सेम प्राइस पे मिल जाता है, लेकिन मुझे वो वर्थ नहीं लगता, क्योंकि अभी वो 2 साल पुराना फोन हो चुका है, तो क्या ही करोगे वो इतना 2 साल पुराना फोन खरीद के। तो बस यही रीजन है कि बाकी और भी बहुत सारे ऐसे फोन थे जिसमें स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट मिल रहा था, किसी किसी में एट जेन वन मिल रहा था, थोड़ा एक दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करके आपको मिल रहा था, लेकिन वो बहुत पुराने हो चुके हैं, जिसमें आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल रही है, ये देखकर आप नहीं खरीद सकते ना उनको। आपको ये भी देखना होगा कि आप कितने टाइम तक यूज़ करने वाले हो। अगर आप 3 साल से ज़्यादा यूज़ करने वाले हो तो ऑलरेडी वो 2-3 साल पुराने फ़ोन है, तो वहाँ पर अपडेट नहीं आएगा, फ़ोन टाइम के बाद स्लो हो जाएंगे, मतलब बहुत जल्दी स्लो हो जाएंगे। और मैंने देखा है कि लास्ट अपडेट के बाद फ़ोन का कैमरा उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता, क्योंकि मैंने इसका बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस लिया है। तो यही कुछ रीज़न है, वरना कमेंट में बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि भाई इस प्रोसेसर को भूल गया तू, उस प्रोसेसर को भूल गया। मैं भूला नहीं होता, मैंने जानबूझ के ऐड नहीं किए होते, क्योंकि वो सेंस नहीं बनाते, वरना उनसे कम पावरफुल प्रोसेसर को बता के मुझे थोड़ी ना कमीशन मिल रहा है। तो बस यही था वीडियो। देखो अगर आगे जाकर मुझे ऐसी न्यूज़ मिलती है कि 20,000 के नीचे ये, ये फोन आने वाला जिसमें परफॉर्मेंस अच्छी मिलने वाली है, तो मैं डेफिनेटली वीडियो बना के आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को यही खत्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।